लांजी थाना क्षेत्र में डबल मनी का पैसा वापस नहीं करने पर जहां एक व्यक्ति की हत्या कर दी गई थी और मारपीट की घटनाएं आए दिन घटित भी हो रही है। इन वारदातों के चलते डबल मनी का पैसा वापस नहीं करने पर पांच लोगों ने जहां एक युवक से मारपीट की और रुपए नहीं देने पर इस युवक का अपहरण कर लिया। यह घटना लांजी थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ग्राम बोलगांव में 16 अगस्त की रात्रि साढ़े आठ बजे हुई। युवक को छोड़ने के बाद फरार इन पांच अपहरणकर्ताओं को लांजी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। सभी पांच अपहरणकर्ताओं को लांजी पुलिस ने जिला न्यायालय में पेश किया, जहां से उसे जेल भेज दिया गया है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार ग्राम बोलेगांव निवासी रामकृष्ण बापुरे खेती किसानी का काम करते हैं। उनके परिवार में दो लड़के हैं। बताया गया है कि देवेंद्र बापुरे डबल मनी से जुड़ा हुआ था, जिन्होंने डबल मनी में दूसरे से रुपए लेकर लगवाए थे, किंतु पिछले वर्ष डबल मनी का भंडाफोड़ होने के बाद देवेंद्र के द्वारा दूसरों के लगाए गए रुपए भी डूब गए और रुपए वापस नहीं हो पाए, जिसके बाद से लोग देवेंद्र पर दबाव बनाने लगे। 16 अगस्त की रात्रि साढ़े आठ बजे देवेंद्र अपने गांव के दुर्गा मंदिर के पास खड़ा था। वहीं उसके पिता रामकृष्ण और गांव गांव के ही राजू सांवरिया, सुनील कालबेले के साथ बैठकर बातचीत कर रहे थे। उसी समय एक सफेद रंग की वैन आकर रुकी और वैन से पांच लोग उतरे और रामकृष्ण बापुरे के घर आते जाते रहते थे और उन्होंने रामकृष्ण बापुरे से अच्छे से पहचानते भी थे। वे पांच लोग देवेंद्र बापुरे से बातचीत करने लगे और उसके बाद वहां गाली गुप्ता देने के बाद आवाज़ सुनकर रामकृष्ण बापुरे, राजू सांवरिया और सुनील कालबेले उनके पास पहुंचे। वैन से आने वाले पांच लोग ऋतिक उर्फ सोनू, सुभाष उत्तम गुप्ता, अशरफ शेख, अविनाश लटारे सभी देवेंद्र से पैसे की मांग करने लगे और यहाँ भी धमका रहे थे कि सही सलामत रहना है तो हमें पैसे दे दो, वरना तुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। देवेंद्र ने इन्हें पैसे देने से मना कर दिया। इसके बाद पांचों लोग देवेंद्र के साथ मारपीट करने लगे। इन लोगों ने रामकृष्ण बापुरे व अन्य लोगों ने इन्हें काफ़ी समझाने की कोशिश की, किंतु उन्होंने किसी की बात नहीं मानी और देवेंद्र को घसीटकर गाड़ी में बैठाकर अपहरण करके ले गए। रामकृष्ण सहित अन्य लोगों ने गाड़ी का पीछा किया, किंतु वे गाड़ी नहीं रोक पाए। गाड़ी का नंबर एम पी पचास सी ए अठारह बासठ ही देख पाए। रामकृष्ण बापुरे ने अपने लड़के देवेंद्र की खोजबीन की, किंतु उसका कहीं पता नहीं चला। जिसके बाद राजू सांवरे के साथ रिपोर्ट दर्ज करने के लिए लांजी थाने पहुंचे। लांजी पुलिस ने रामकृष्ण बापुरे के द्वारा की गई रिपोर्ट पर ऋतिक उर्फ सोनू नागमारे, सुभाष चन्ने, उत्तम गुप्ता, अशरफ शेख और अविनाश लटारे के विरुद्ध धारा तीन सौ पैंसठ, तीन सौ सत्ताईस, तीन सौ तेईस, दो सौ चौरानवे, पाँच सौ छः, एक सौ सैंतालीस के तहत अपराध दर्ज कर जांच पड़ताल शुरू की है। बताया गया कि इस दौरान अपहरणकर्ता देवेंद्र को कोटेश्वर मंदिर के आगे बकरा मुंडी रोड पर छोड़कर फरार हो गए थे। अपराध दर्ज होने के बाद उप निरीक्षक अमित सिंह कुशवाहा ने अपने स्टाफ के साथ जांच पड़ताल करते हुए 16 अगस्त को इन पांच अपहरणकर्ताओं को गिरफ्तार कर लिया है और सभी को यहां की अदालत में पेश कर दिया, जहां से उन्हें न्यायिक अभिरक्षा में जिला जेल भिजवा दिया गया है।